अल्राइट, ओके, तो एक सेकेंड, शुरुवात कर ली जाए, ठीक है, ओके, हेलो एवरिवन, कैसे सभी लोग, I hope कि आप सभी लोग सेफ होंगे, and welcome to just mine, ठीक है, आज हम ग्राविटेशन के कुछ और कॉंसेप्स पढ़ने वाले हैं, ठीक है, तो आज बेसिकली ग्राविटे जो दो चीजे हम लोग सबसे पहले पढ़ने वाले हैं, वो हैं सबसे पहला तो free fall, जो कि बहुत ही important concept है, और उसके बाद में है acceleration due to gravity, ठीक है, हम बात करेंगे ना, कि ऐसे हम लोग बहुत छोड़ते हैं, और वो एकदम से मीची आती है, लेकिन उसकी velocity change होती है, बात करते है ठीक है, so my name is अधर पुरानिक and I'll be teaching you physics on this channel, तो मैं basically आपको physics पढ़ाता हूं, just 9 पे, वैसे तो मैं class 10 के लिए physics, chemistry, maths, तीनों पढ़ाता हूं, ठीक है, लेकिन आपको मैं especially physics पढ़ाता हूं, क्योंकि आर्यापर, physics एक ऐसा subject है जो कि हमको बहुत तफ लगता है class 9 के अंदर, अब नहीं लगेगा, क्योंकि मैं try करने वाला हूं कि आपको अच्छी तरीके से और different concepts को अच्छ अच्छ एक्जाम्पल से समझा पाऊं, ठीक है, और अगर आपने पुराने lectures नहीं देखे, तो हमने motion complete कर लिया है, हमने forces and laws of motion complete कर लिया है, ठीक है, and अभी हम gravitation complete करने वाले gravitation को भी मैंने chunks में divide इसलिए किया है, ताकि तुम, अगर अगर हम 25-30 मिनट पढ़ रहे हैं, तो 5 मिनट का break चाहिए, तो I make sure कि आपके lectures कुछ इस तरीके से हो, ताकि आप जब भी पढ़ो, तो 25-30 मिनट करने आपका 1, 2, 3, 4 concepts complete हो जाए, है कि नहीं, great, चलो फिर आगे बढ आपको इस channel की community tab में देखने को मिलते ही रहेंगे, लेकिन telegram पर क्या होता है, कि सारे educators होते हैं already, तो हाँ पर आप आप आपको schedules भी देखने को मिलते हैं, आप आपको कुछ important facts देखने को मिलते हैं, बहुत सार चीज़ें बहुत सार चीज़ें बहुत शेयर होती हैं, तो य आपको आपको नीचे description के अंतर मिल जाएगी, आप जाकर जो है वो subscribe कर सकते हो, follow कर सकते हो Unacademy को महाँ पर जाएगे, तो Unacademy class 9th and 10th channel है, अभी तो यहाँ पर 169 members है, लेकिन वहाँ पर members दिन बर दिन बठते जा रहे हैं, क्योंकि telegram channel की quality काफी अच्छी है, मतलब खाफी जारा interactive, आपको एक माहोल देखने को मुलता है, चलो फिर आगे बढ़ते हैं, बात करते है Unacademy के subscription को लेकर, so basically यहाँ पर यह जो subscription आप देख सकते हैं, वो है foundation and NTSC subscription, है कि नहीं, वो है foundation and NTSC subscription, okay, great, अब यहाँ पर scene ऐसा है, जैसे कि आप देख सकते हो, बहुत सारे plans हैं 1 month, 3 month, 6 month, 12 months, 24 months, right, अब अगर मैं बात करता हूँ NTSC की तो आप NTSC अगले साल दोगे, next year दोगे, right, आप NTSC जो है वो अगले साल देने वालो, great, अभी आपकी लिए जो 6 months या आफि 12 months वाला प्लाने वो काफी beneficial हो सकता है, क्योंकि scene ऐसा है कि आप अगर serious हो NTSC को लेकर, कि मुझे आर अगले साल crack करनी है, तो आपको थोड़ा सा अभी से सोचना पड़ेगा इस चीज़ को लेकर, कारण यह होता है कि NTSC का देखा जाये तो syllabus kind of vast होता है, ठीक है, और यह समत्वर ऐसा नहीं है कि मैं बोलू में tough होता है, tough नहीं होता है, लेकिन proper guidance की जरूरत कर सकते हैं, ठीक है, अगें सिर्फ इतना ही नहीं है, तो आप जो हैं पर amount देख सकते हो, ठीक है, इस amount से भी कम amount में आपको यह plan देखने को मिल सकता है, अगर आप मेरा promo code AP01 यह use करते हैं, so basically क्या होता है न, कि आप अगर यह promo code AP01 use करेंगे, तो आपको इस पर extra 10% off देखने Great, amazing, alright, बहुत सारे plans available, आप checkout कर सकते हैं, आप देख सकते हो, कि यह plan था है, आप 12 months का, उसकी price कम होगी है, इतनी होगी, काफी अच्छी बर्चत हो रही है आपके, alright, great, आगे बढ़ते, अब बात करते हैं, iconic subscription की, after plus subscription की, so basically scene ऐसा है, कि वो आपने देखा कि यह NTSC का subscription था, यहाँ पर basically, आप अगर चाहते हैं, कि आपको class 9 के लिए, ठीक है, बचे वो महिनों के लिए कोई plan चीए, तो आप आप पर 6 months ओला plan check out कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको recommend करूँगा कि अगर आप लेना चाहते हैं, तो आप यार 9th और 10th, मतलब 10th का भी plan ले दीजिए, क्योंक सारो साल में कोचिंग का करना है, material, यह सारी चीज़ों का बहुत problem होता है, ठीक है, अगर आप चाहते हो कि आप सारे के सारी, you know, classes जो है, वो एक जगा से कर पाओ, तो आप 18 months का 24 months का plan check out कर सकते हो, काफी सारे plans है, ठीक है, लेकिन मैं again recommend करते हो कि आप 6 या फिर 12 months का check out कर सक 10 months कर स चलते हैं, और साथ यह साथ में आपको सब्पी देखने के मैं, अगर आपको डॉट है, अको एक पर सारे क्लास में क्या होता है, चलते होता है, अप जिस बैच में चाहाँ वो जा सकते हो, ठीक है, थी सारे questions का answer दिया जाता है, एक particular batch होती है, जहां पर आप होते हो, ऐसा नहीं होता है कि बहुत सारे बच्चे होते हैं, ठीक है, एक particular batch होती है, तो AP01 is the promo code again for that, you can use that too, ठीक है, you can use that too, AP01 is the promo code for this also, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं guys, free fall की, पर या free fall क्या होता है, मैंने यह होता है, लेकिन यह free fall को है नहीं, यहाँ पर तो यह पीछे connected है, मैंने कहां, क्योंकि इंसान को अगर जीवित रहना है, उपर से खूदते हैं, तो उसको यह लगाना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन तुम एक चीज सोचो, जब कोई particular, let us say, let us say, कि यह एक building है, ठीक हम यहा इसका यह बात कर रहा है, इसका यह मतलब है कि मैं किसी height से नीचे आने की बात कर रहा हूँ, और भले ही तुम धरती पर किसी भी height पर चले जोग, तुम नीचे ही आओगे, कारण क्या है, कारण यह है कि हमको gravitational force आट्राक कर रहा है, हम बात कर चुकि यह last lecture के नहीं, है कि नह हम earth को attract नहीं करते का, मैंने यह भी answer दिया था last lecture के अंदर, कि करते तो है, लेकिन यह mass earth का इतना जादा है, कि कोई फरागे नहीं पड़ता, है कि नहीं, great, so basically free fall क्या होता है, free fall इसके definition तो आप आप पर से देखे लेना, लेकिन आपको concept समझा रहा हूँ, कि यह जब कोई च सोच हो कि मैं उस पर already force लगा कि उसको नीचे फेक रहा हूँ, है कि नहीं, great, लेकिन अगर मैं इस particular height से एक ball को drop कर रहा हूँ, सिर्फ drop कर रहा हूँ, तो क्या होने वाल है, कि वो ball अपने आप नीचे जाएगी, क्यो जाएगी, gravitation के करण जाएगी, है कि नहीं, gravitation के करण ज free fall एक ऐसी चीज है, जो कि काफी काम की होती है, मतलब आपको free fall के काफी सारे benefits देख, benefits वह कैई बोलो मैं, काफी सारे आपने देखा होगा कि free fall हो रहा है, यहाँ पर free fall हो रहा है, वहाँ पर free fall हो ठीक है, तो scene ऐसा है, देखो मैं explain क्या करना चाएग, कि free fall को science के जगत में, साइन्स के जगत में साइन्स के जगत में अगर तुम्हें एक पर्टिकलर तरीके से देखते हो तो कफी कमाल की चीज है मतलब आप सोचो कि अगर एक पर्टिकलर चीज अगर आप किसी भी हाइट से ड्रॉब कर रहे हो वह नीचे ही आनी है वह नीचे ही आनी है, वाल कितना खमाल है ना कि आप कोई भी चीज को उपर से ड्रॉप करो, वो नीचे ही आएग। तो कितना खतरनाक फोर्स होगा यह जो उसको अट्राट कर रहे है देखो यह ना बेसिकली आप सोचो, और बेसिकली आपको पता यही है कि जैसे कि यह नोन कॉंटक्टक्ट फोर्स होता है हम अगर एक चीज नोडिस करेंगे तो अगर आप बॉल जो है वो उपर से ड्रॉप करते हैं तो जब बॉल नीचे ग्राउंड पर टक्रा जाती है यहां पर टक्रा जाती है इसके बाद ऐसा नहीं है कि आप उस बॉल को उठा यह प्रिगा रहा है कि लेकिंटा आप अब जब बात कर लेंगे अपने तक बड़ी की बारे में सुना है यह तो पने चोट चीज की value होती है वो होती है 9.8 meter per second square हाँ या ना हमने बिल्कुल सुनी होगी है कि नी हमने बिल्कुल सुनी होगी अच्छा ग्रेट अमेजिंग लेकिन acceleration due to gravity है क्या ठीक है एक चीज बताता हूं मैं जिससे तुमको सब कुछ समझना आ जाए यह एक building थी ठीक एक building थी ओल्राइट इस building के top से हमने एक ball को नीचे फिका हमने बॉल को नीचे फिका great amazing आया मज़े अच्छा उसको पहले पाकाट रखा था तो उसकी initial velocity 0 थी अच्छा great लेकिन जैसे जैसे बॉल नीचे आ रही है उसकी velocity constant नहीं है कारण क्या है कारण है यह क्योंकि उस पर gravity का force लग रहा है उस पर basically क इसका क्या मतलब है इसका मतलब है कुछ न कुछ acceleration है अच्छा अब यह तो free fall में गिर रही है तो gravity के अलावा तो और को फोर्स नहीं लग सकता तो यह किसके कारण हो रहा है यह gravity के कारण हो रहा है तो basically क्या होता है अगर मैं और चीतरे के समझाओं तो जब यह free fall हो रहा होत से va है इस point पर velocity कुछ अलग है vba है कारण क्या है कारण है acceleration due to gravity ठीक है यह जी और यह जी की value हमने देखी कि या तो हम convenience के according या तो 10 meter per second square लेते है जो भी question के अंदर दिया हो या फिर 9.8 meter per second square लेते है अब यह scene कैसा है पहले समझ लेते है ठीक है great okay amazing इससे कि यह है यह अर्थ ह खड़ा है हमारा बंटी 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 का मास्ट लेट से है कि MB बंटी है तो MB इसका मतलब यह है कि जो इस पर force लगने वाले हमने अभी थोड़े थोड़े ताइम पहली बात की थी last lecture के अंदर कि जो force होता है जो add कर रहा होता है वो कितना होता है gm ठीक है m by r square है कि नी by r square दो बॉडी का मास्ट है ना और divided by the radius मतलब divided by the distance sorry ठीक है great और वो क्या होता है वो basically क्या होता है वो center to center होता है है कि नी वो center to center होता है great amazing तो एक काम करता है यह basically इसको मैं आसे वापस लिखता हूँ ठीक है यह कुछ ऐसा हो जाएगा m mb upon a square एक और example लेते है यह बहुत ही common example ह यह बहुत है आपको हर जगा यह देखने को मैं लेगा same example यूज हो तो है एक यहाँ पर है यह है यह बंटी का भाई इस बंटी का भाई तो लेड़ा सें एम, एम, के, ठीक है, ठीक है, एम, के, ओके, इस पर भी क्या फोर्स लग रहा है, F is equals to G, M, M क्या है, और का है भाई, ठीक है, M, के, किसका, बंटीक है भाई का, ठीक है, R square, ओके, ग्रेट, आशा, एक चीज़ नोटिस करो, कि इस वाले case में भी, और इस वाले case में भी, अरे, बिल्कुल है, अरे, बिल्कुल है, भाईया, हाँ, great, मैंने खाँ लेट, अचा, हमने एक और चीज़ देखी थी, कि F जो होता है, F जो होता है, वो M, A के बराबर होता है, हाँ या ना, अरे, बिल्कुल हाँ, ठीक है, अरे, बिल्कुल हाँ, अचा, इस case में, ठीक है, जब मैं किसी भी freefall की बात करता हूँ, तो हम basically A की बात करते हैं अब इस case में A क्या होता है जब मैंी फ्री फाल की बात कर रहा हूँ जब मैं बात कर रहा हुआ यह हो जाएगा G के बराबर कैसे भाईया नहीं जमान में हैं मैंने कभी समझाता हूँ इन दोनों फॉर्मूलास को compare करो F is equals to mg F is equals to यह रहा M और जब अब इन दोनों compare कर रहे हैं इसका मतलब इस पूरे की value GM upon R square इस पूरे की value G के बराबर ज़ेगी देखा हूँ एक बार आपस दिखा जाता हूँ अब इस M के को मैं आगे लिख रहा हूँ इस M के को मैं आगे लिख रहा हूँ GM upon R square तो basically यहाँ पर M लिखा है सिर्फ भाईया मैंने का वो mass है ना M के भी mass ही है हम mass ऐसा नहीं होता है कि mass अगर मैं 12 ग्राम की बात कर रहा हूँ मैं हर जगा 12 ग्राम की बात कर रहा हूँ मैं mass की बात कर रहा हूँ in general ठीक है mass होना चाहिए ठीक ग्रेट तो यहाँ पर mass है यहाँ पर भी mass है यहाँ पर G है यह पूरे की value G होनी चाहिए ये बताने के ने मैंने तुम को दो एक्जांपल दीते हैं कि नी ग्रेट अच्छा अब भाईया ये 10 meter per second square ये तो हम अपने convenience के सब से रहते हैं लेकिन जो 9.8 meter per second square आंसर आता है ये कैसे आता है मैंने का इसके अंदर इसके अंदर जब हम G की value डालते हैं अर्थ का जो basically हमारा mass है वो डालते हैं ठीक है और distance डालते हैं तो हमें G की value पता चल जाते हैं ठीक है basically हमें G की value पता चल जाते हैं ठीक है वो तो again आपकी आपकी इच्छागर करने हो तो बागी 9.8 meter per second square जो है वो answer आता है ठीक है great amazing तो कितना आसान है मतलब देखो acceleration due to gravity हमें F is equal to MA पता है where A is acceleration ठ बात करें अगर अभी हम gravity के according बात कर रहे है तो हमें आपर जी की बात करने पड़ेगी है कि नहीं हमें आपर basically G की बात करने पड़ेगी मैंने का बिल्कुल सही है ठीक है बिल्कुल सही है अच्छा amazing amazing all right तो यहाँ पर F is equal to mg हमने यह भी देख लिया कि basically यह mg कैसे है और यह GM g की बराबर है ठीक है फिर g की value देख लिए हमने है कि नहीं हमने freefall की बात करने आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं weight की weight एक जूट okay so basically weight क्या होता है weight जो हम जाते हैं बाजार में जाते हैं कुछ खरीदे हैं सबजियां खरीदे हैं ठीक है लटस है कि हमने आलू खरीदे है अना हमने बोला कि भाया हमें 5 kg आलू दे दो नहीं ठीक है यह 5 kg उसका weight नहीं है ठीक है यह basically kya है यह 5 newton the force the force with which force with which earth is attracting us ठीक है force with which earth is attracting us, ठीक है, earth is attracting us, great, आब एक चीज़ समझो, यह जो आलू का जो, बीसिकलि यह वेट है, ठीक है, यह वेट है, बीसिकलि यह जूट है, हमारा वजन 50 kg नहीं है, ठीक है, देखा जाये तो, यह वेट हर जगा डिफरेंट आएगा, ठीक है, यह वेट हर जगा डिफरेंट हर प्लाइट पर डिफरेंट डिफरेंट आएगा, ठीक है, लेकिन, हम जानते हैं, कि F होता है, mg के बराबर, तो अभी सबसे पहले हमने क्या बात की, सबसे पहले हमने यह बात की, कि वेट जो है बेसिकलि एक जूट है, हमने बात की, कि जो हम देखते हैं, वो वेइंग स्क लग रही है हम पर gravity लग रही है तो अगर हम पर gravity लग रही है और अगर हमारा mass है लेटर से m तो हम पर force कितना लगेगा f is equals to mg ठीक है अच्छा अब हमारा जो mass है समझो एक बात को कि weight change हो सकता है इधर जाओ कि इस planet पे उस planet अगर मैं इस mass की बात करता हूं तो यह mass हर planet पर हर जगा सेम रहेगा अंतिन अनलेस इसमें से कोई पाड रहा तो तोड़ ना दिया जाए या फिर इसमें जोड़ ना दिया जाए ठीक है लेटर से कि मैंने इसमें सब्सकान निकाल दिया ठीक है और pen को अब पेन के दो तुकड़े हो गए तो किसी एक तुकड़े का मास जो है अब अलग होगा है कि नहीं अलग होगा क्योंकि हमने उसका उसके भाई यह पूरे पेन का मास लेटे से की 10 ग्राम था ठीक है जब मैं बीचे से तोड़ दूँगा तो लेटे से की एक पार्ट का 6 ग है it is actually the force with which earth is attracting us है कि नहीं it is actually the force with which earth is attracting us all right great है तो हमने क्या क्या पढ़ लिया है हमने पढ़ लिया एक्सेलरेशन ड्यू इसमें हमने बात कर ली कि हमने 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वेर लेते हैं लेकिन अगर क्वेश्चन में conveniently करना है कुछ तो हम 10 मीटर पर सेकेंड वेश्चन में बात कर लेकिन यूमन्स ऐसा जीसा फ्रीफॉल कर नहीं सकते हैं जब तक पर शुट बड़ना हमेशा अच्छा हो था जब तक हम चौंक्स में नहीं पढ़ेंगे तब तक मजा नहीं आएगा एक रिया बहुत चार आपके जितने बेसिकली मैं और बहुत सब प्रणयबया हो गए आपकी अंकित सर हो गया अश्दीप मैं हो गई है कि नहीं जुतनी में एटुकेटर से सब लोग क्विजस लेते हैं आपके लिए ठीक है और यह जो क्विजसे बिसिकली अनकाटमी के अप्लिकेशन के आपको देखने को मिल जाएगी बहुत सारी स्टे क्विजव एली ऑक्षन पर क्लिक करके फिल जाना पड़ेगा है कि और मूर एक कोड़ यह है थीडय हो गली कुड़ और वा यह नहीं कोई चानल नहीं है तो यह है आपके लिए कि अनक आपको अपने एजुकेटर के साथ में इंट्राक्शन मिलता है यहाँ पर इक पर ना कि पर बैच के नदर कुछी बच्ची होते हैं तो आप समझ सकते हो ना कि आप उपको डाट पूछ रहो और एक फायदा यह होता है कि आपके सारे ड़ॉट आपर सारी क्लियर किया जाता है। 5. लाइफ पॉल होते हैं, लीटरबोर्ट जोनी तो आपको मैंने जो आंसेर दिया वह सही है कि नहीं है। और लीडर बोर्ड के अंदर अगें आपको समझ में आता है कि या रहा है। मैं कहां पर स्टार्ण कर रहा हूँ, मुझे कितना और काम करना है। अच्छा इतना ही नहीं तो आपको टेस्स सीरीज भी देखने को मतलते हैं, मापर आलिक्षिस भी देखने को मतलते हैं। मैंने जो आंसर दिया वो सही था या नहीं था ठीक है और मैंने टोटल जो आंसर दिये है मेरी एक्यूरेसी क्या है और मुझे कहाँ पर इंप्रूफ करना है है कि नहीं ग्रेट अच्छा लाइब आपको बताया थोड़ी देर पहले अगेन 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 अप्लिकेशन स्क्रिप्सिप्सिंट पर क्लेक्श करना है अब देख सकते हो यह एकनिक का फायदा यह है प्लस का उपने समझ लिए ऐक परसनल मेंटॉर भी देखने कि मुलता है तो आप दोनों में से कोई भी प्लान चेक आउट कर सकते हो है, ठीक है, and this is it, thank you very much for watching, अब थोड़ा साई कॉंसेंट बचा, इसके बाद हम मून गून की बाते करेंगे, and gravitation खतम हो जाएगा, छोटे-छोटे हमने वीडियो से रखें, ताकि आप समझ सोखो, प्राक्टिस कर स वीडियो, मैं खुद ही बोल रहा हूँ कि वीडियो दंबा नी बना ची और वीडियो लंबा बन गया, एक सेक्ड, देख लेते हैं, देख लेते हैं, ओके, तो 22 मिनिट का वीडियो बना है, जाधा लंबा भी नहीं बना है वीडियो, ओके, ग्रेट, अमेजिंग, थैंक कर देख वयु और झालने हैं, aux Mêmeुव